नमस्कार दोस्तों, Open IAS के इस प्लेटफॉर्म में आपका स्वागत है। मॉडर्न हिस्ट्री थ्रू इन्फोग्राफिक्स की इस सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए लेक्चर थ्री जो कि Establishment of British Paramountcy से रिलेटेड है। अब तक हमने ब्रिटिशर्स की यूरोपियंस के ऊपर सुप्रीमेसी के बारे में पढ़ चुका है। पीछे की लेक्चर्स को अगर आपने नहीं देखा है तो आप ज़रूर देखें, आप इस लेक्चर को उससे कोरिलेट कर पाएंगे। यूरोपियंस के ऊपर ब्रिटिश की सुप्रीमेसी के बारे में जो लेक्चर है वो ऊपर में फ्लैश हो रही होगी कार्ड्स में। अब तक हमने पीछे के लेक्चर्स में Anglo French war, conquest of Bengal and Awadh, and now इस वीडियो में हम Conquest of mysore देखेंगे। स्टार्ट करते हैं conquest of Mysore, Anglo Mysore wars. Mysore, जैसा कि हम जानते हैं कि मैसूर का इलाका विजयनगर एम्पायर का क्षेत्र के, के अंतर्गत आता था, उसी का क्षेत्र था। पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में विजयनगर एम्पायर का विघटन के बाद <clears throat> Wadiyar dynasty power में आई और वडियार डायनेस्टी ही मैसूर के ऊपर रूल करता था। हैदर अली जो कि वडियार डायनेस्टी में एक सामंत था, वो डिंडीगुल के इलाके में वहाँ का सेना का रक्षक भी था। डिंडीगुल से वो धीरे धीरे पूरे मैसूर पर कब्जा किया। डिंडीगुल में उसने सबसे पहले सत्रह सौ इकसठ में अपने आप को मैसूर से इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया और इसके बाद मैसूर के वडियार डायनेस्टी और हैदर अली के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हुआ। फाइनली हैदर अली ने वडियार डायनेस्टी को हटा करके अपने आप को वहाँ का सुल्तान, मैसूर का सुल्तान घोषित कर दिया सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। हैदर अली के <clears throat> बढ़ते प्रभाव और उसका मैसूर के ऊपर कंट्रोल और उसका संबंध, हैदर अली का संबंध फ्रेंच से, फ्रेंच से नज़दीकी होना, ये सब अंग्रेज़ों को खटक रही थी और अंग्रेज़ ये समझ रहे थे कि हैदर अली हमारे लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है आगे चल के। तो अंग्रेज़ों और मैसूर के बीच में कॉन्फ्लिक्ट के रीजन थे हैदर अली का राइज होना, हैदर अली का स्टेट के ऊपर काफ़ी कंट्रोल होना, ट्रेड के ऊपर काफ़ी कंट्रोल करना, फ्रेंच फ्रेंच से उनका संबंध होना। और एक और रीज़न ये भी था कि ब्रिटिश चाहते थे कि जो वडियार, जो हिंदू वडियार डायनेस्टी है, उनको वो रिस्टोर करना चाहते थे। और इसी और हमेशा ब्रिटिशर्स ने हिंदू और मुस्लिम करके ये एक कंसेप्ट लाने की कोशिश की कि हिंदू और मुस्लिम के बीच में India में कॉन्फ्लिक्ट सिचुएशन क्रिएट हो जाए और ये आपस में ही लड़ जाए ताकि हमारा काम आसान हो जाए। अगर हम आंग्लो मैसूर वार को अगर हम देखें तो सबसे पहले आंग्लो मैसूर वार की पहली लड़ाई फर्स्ट आंग्लो मैसूर वार सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में, सत्रह सौ इकसठ में हैदर अली अपने आप को इंडिपेंडेंट घोषित किया, मैसूर पर अधिकार किया। सत्रह सौ पैंसठ के बाद हैदर अली का राइज काफ़ी हो जाता है और सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में फाइनली अंग्रेजों और कंपनी के जो आर्मी थे उनके बीच में लड़ाई होती है, बैटल ऑफ चेंगम।
सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में। रिजल्ट कुछ डिसाइसिव आता नहीं है। फाइनली फिर से लड़ाई होती है छोटे मोटे इलाके में, बट ये ये लड़ाई आ, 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 जो अंग्रेजों और मैसूर के बीच में सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में डिसाइसिव हो जाती है, जब हैदर अली ने अंग्रेजों और हैदराबाद के निज़ाम की जो कंबाइंड सेना थी उसको, सॉरी, हैदर अली और निज़ाम की कंबाइंड सेना अंग्रेजों को सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में पराजित कर देती है और हैदर अली अपनी सेना लेकर के मैसूर तक, सॉरी मद्रास तक पहुंच जाता है। अंग्रेजों को मजबूर करता है कि वो ट्रीटी करे। सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में अंग्रेजों और हैदर अली के बीच में ट्रीटी होती है। तो ये first Anglo Mysore war Hyder Ali के फेवर में जाता है। सेकंड एंग्लो मैसूर वार की शुरुआत सत्रह सौ अस्सी ईस्वी से होती है, जब जब अंग्रेज हैदर अली को सपोर्ट करने से मना कर देते हैं मराठाओं के अटैक के समय। मराठाओं ने हैदर अली के ऊपर, मैसूर के ऊपर अटैक किया था सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में, जिस समय <clears throat> जो इसमें यह ध्यान देने वाली बात है, मैसूर ट्रीटी में ये ये बात साइन हुई थी कि ब्रिटिशर्स जो है वो हैदर अली को सपोर्ट करेंगे जब भी कोई एक लोकल राजा उनके ऊपर अटैक करता है। बट इसकी बस बट सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में हैदर मैं मद्रास की ट्रीटी का उल्लंघन कर दिया ब्रिटिशर्स ने, ये कहते हुए कि हैदर अली का संबंध फ्रेंच से ज़्यादा बढ़ रहा है। तो जब फ्रेंच से उनकी नज़दीकी बढ़ रही है तो फिर ऐसे केस में वो फ्रेंच से ही मदद लें, हमसे मदद क्यों लें। तो इस इस रीज़न के कारण उन्होंने मद्रास ट्रीटी को ब्रीच कर दिया था, उसको उसको भंग कर दिया था। आगे चल के हैदर अली ने बड़े ही चालाकी से निजाम और मराठा के साथ एक संयुक्त समझौता किया और एक ज्वाइंट फ्रंट बनाया और अर्कॉट पे चढ़ाई कर दी सत्रह सौ अस्सी ईस्वी में, जो अंग्रेजों के कब्जे में था। अर्कॉट की चढ़ाई के बाद सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में बैटल ऑफ अर्कॉट की चढ़ाई में हैदर अली जीत गया। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में बैटल ऑफ पोर्टोनोवा हुआ हुआ। पोर्टोनोवा भी कर्नाटिक स्टेट में ही आता है, एक पोर्ट सिटी है जो काफ़ी ट्रेड के हिसाब से महत्वपूर्ण था। इस युद्ध में अंग्रेजों ने जो चालाकी हैदर अली ने की थी वो वही चालाकी अंग्रेजों ने बड़े ही चतुरता से मराठा और निजाम को हैदर अली के अगेंस्ट कर दिया। और हैदर अली के अगेंस्ट करने के पीछे राजन यही रीज़न यही है कि मराठा और निजाम को प्रलोभन दे दिया कि अगर हैदर अली हारता है तो उसकी जो भी साम्राज्य है उसको हम लोग टुकड़े टुकड़े करके आपस में बांट लेंगे। हैदर अली हार गया, वहाँ का जो कमांडर था आयरकुट अंग्रेजों का वो जीत गया, क्योंकि हैदर अली को मराठा और निजाम से सपोर्ट नहीं मिल पाया। ये इस युद्ध के बाद सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में <clears throat> Haider अली मारा गया अंग्रेजों के साथ युद्ध करते समय। उस समय अंग्रेजों की आर्मी के जो थे कर्नल ब्रेथवेट। हैदर अली के मरने के बाद उसका बेटा टीपू सुल्तान युद्ध को जारी रखता है सत्रह सौ बिरासी ईस्वी के बाद। लेकिन फाइनली युद्ध का सिचुएशन ऐसा क्रिएट हो गया था कि दोनों पक्ष युद्ध को कैरी करना नहीं चाहते थे। फलस्वरूप सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के बीच में ट्रीटी ऑफ मैंगलोर जो सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में साइन हुआ और इस ट्रीटी के फलस्वरूप जो है दोनों अपने अपने जगहों पे अपने अपने पोजीशन को रिस्टोर किए। आप इस मैप को अगर अच्छे से देखेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा कि ये जो इलाका था निज़ाम का था, ये मराठा पेशवा का इलाका था और इधर अंग्रेज थे और ये मैसूर का इलाका था। क्यों एक जॉइंट फ्रंट बनाना पड़ता था? क्योंकि मैसूर चारों तरफ से घिरा हुआ था अपने दुश्मनों से, एक तरफ मराठा, एक तरफ निजाम और एक तरफ ब्रिटिशर्स। आंग्ल मैसूर वार की जो तीसरी लड़ाई हुई, तीसरी तीसरी लड़ाई की शुरुआत वही सेम रीजन, संधि का उल्लंघन करना। और अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखें, महज पाँच सालों बाद ही अंग्रेजों और मैसूर के बीच में तीसरी लड़ाई की शुरुआत हो जाती है। कारण यही है कि टीपू हैदर अली की मृत्यु के बाद जो उसका बेटा था टीपू सुल्तान, वो बहुत ही महत्वाकांक्षी था और उसने पाँच साल में ही, दस साल में ही इतनी बड़ी सेना बना ली थी और अपने इनोवेटिव आइडियाज़ और अपनी पॉलिसी के मदद से वो एक साउथ के रीजन में, डेक्कन क्षेत्र में वो काफ़ी उसका उदय हो रहा था और ये हैदराबाद के निज़ाम के लिए भी खतरा था, पेशवा के लिए भी खतरा था और अंग्रेज़ों के लिए भी खतरा था। इसी चीज़ों का, इसी बातों का इस्तेमाल करते हुए तीनों ने अपना एक फ्रंट बना के रखा था कि अगर ये टीपू सुल्तान को रोका नहीं गया तो ये हम सबके इलाकों पर कब्जा कर लेगा। <clears throat> टीपू सुल्तान के बढ़ते प्रभाव का कारण ही ये था कि third battle of Anglo Mysore war की शुरुआत, आंग्लो मैसूर की शुरुआत होती है। <clears throat> टीपू सुल्तान स्ट्रेटेजिकली फ्रेंच के साथ अपनी नज़दीकी, साथ ही साथ अन्य जो फॉरेन रूलर्स थे जैसे तुर्की, उनके साथ भी संबंध स्थापित किया ताकि ज़रूरत पड़ने पर अंग्रेज अंग्रेजों से मुकाबला के लिए आर्म्स एम्यूनेशन की मदद ली जा सके। तीसरे आंग्ल मैसूर वार की शुरुआत सत्रह सौ नवासी ईस्वी में तब होती है जब <clears throat> त्रावणकोर के राजा अंग्रेज टीपू सुल्तान की बातों को मानने से इनकार कर देते हैं और अपने अपने राज्य की इंडिपेंडेंसी को वो मेंटेन करना चाहते हैं। टीपू सुल्तान चाहता था कि ये त्रावणकोर के राजा जो है वो हमारी बात माने और जैसा मैसूर बोल रहा है, जैसा टीपू सुल्तान कह रहा है, उस तरीके से ही वो शासन करे। त्रावणकोर के राजा ये बात मानने से इनकार कर देते हैं और टीपू सुल्तान त्रावणकोर पर आक्रमण कर देता है सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में। इस मौके का फ़ायदा उठाता है कॉर्नवालिस और कॉर्नवालिस बोलता है कि टीपू सुल्तान ने त्रावणकोर के मैटर में इंटरफेयर करके गलत किया है, ट्रीटी को भंग किया है और वो मराठा और निजाम के साथ सत्रह सौ नब्बे ईस्वी में एक अलायंस बनाता है, ट्रिपल अलायंस। मराठा निजाम भी इस बात से सहमत हो जाते हैं कि टीपू सुल्तान को त्रावणकोर के ऊपर आक्रमण नहीं करना चाहिए था। फलस्वरूप सत्रह सौ तीनों का सत्रह सौ बानवे ईस्वी में अंग्रेज, निजाम और मराठा की संयुक्त सेना सत्रह सौ बानवे ईस्वी में टीपू सुल्तान की राजधानी सेरिंगपट्टनम पे आक्रमण कर देती है। दोनों सेनाओं के बीच में, अलायंस की सेना और टीपू सुल्तान की सेना के बीच में युद्ध होता है। युद्ध में टीपू सुल्तान हार जाता है और मजबूरन उसे सेरिंगपट्टनम की संधि पर साइन करना पड़ता है। वो सेरिंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान के लिए काफ़ी ह्यूमिलिएटिंग था।
तो इसी तरीके से थर्ड आंग्ल मैसूर वार की जो अं-, का अंत हुआ वो श्रीरंगपट्टनम की संधि से जो सत्रह सौ बानवे ईस्वी में साइन हुआ था उसी के साथ ही अंत होता है। अंग्रेजों और टीपू सुल्तान के बीच में, मैसूर के बीच में अगर आप लड़ाई के बाद ज्योग्राफिकल कंडीशन को देखेंगे तो ये इलाका चूंकि वो टीपू सुल्तान हार गया था तो इस इलाके के ऊपर निज़ाम का कब्जा हो जाता है। मैसूर के इस इलाके के ऊपर निज़ाम का कब्जा हो जाता है। इस इलाके के ऊपर मराठास कब्जा कर लेते हैं। ये इलाका अंग्रेज़ों को दे दी जाती है, अंग्रेज़ अपने कब्जे में ले लेते हैं जो फ्रेंच से ज़्यादा इन्फ्लुएंस थे। और ये कर्नाटक के सटा हुआ जो इलाका था, कर्नाटक एरियाज के सटा हुआ इलाका, वो अंग्रेज़ अपने साथ रख लेते हैं। तो इस तरीके से जो उन्होंने, जो अंग्रेज़ों ने वादा किया था राजाओं को कि उसके एरियाज़ को हम लोग टुकड़े टुकड़े करके बांट के और अपने बीच में बांट करके और टीपू सुल्तान को सीमित कर देंगे, वो उन्होंने बखूबी किया। फोर्थ आंग्ल मैसूर वॉर, चौथे आंग्ल मैसूर वार की शुरुआत टीपू सुल्तान जो श्री श्रीरंगपट्टनम की संधि में उसका जो ह्यूमिलिएशन हुआ था, जो उसका अपमान हुआ था, उसका बदला लेने के लिए टीपू सुल्तान फ्रेंच के काफ़ी नज़दीक चला गया और अफगान के राजा जमान शाह और टर्की, इन तीनों की मदद के लिए उनके काफ़ी करीब चला गया और उन तीनों की मदद से ही वो चाहता था कि अंग्रेज़ों को पराजित करते। इस बात से न तो अंग्रेज़ खुश थे, न ही निज़ाम खुश थे और न ही पेशवा खुश थे, मराठास खुश थे। <clears throat> फलस्वरूप टीपू सुल्तान और, और अंग्रेज़ों के बीच में युद्ध की शुरुआत होती है, जिसे बैटल ऑफ सेदासिर बोलते हैं, जिसमें आर्थर वेलेजली पार्टिसिपेट करता है। ये लॉर्ड वेलेजली नहीं था, आर्थर वेलेजली उसका सेनापति, सेना में था। <clears throat> बैटल ऑफ सेदासिर से ही चौथे आंग्ल मैसूर वार की शुरुआत होती है, जो सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में, अंठानवे में चलती, अंठानवे में होती है। ये बैटल आगे चल, आगे सत्रह सौ निन्यानवे में काफ़ी डिसाइसिवली रूप से घमासान दोनों के बीच में शुरू हो जाता है। टीपू सुल्तान इस युद्ध में मारा गया क्योंकि जो अंग्रेज़ों ने अलायंस बनाया था निज़ाम के साथ, पेशवा के साथ, वो तीनों मिल के सेरिंगपट्टनम जो इसकी राजधानी थी उस पर आक्रमण कर दिया। सेदासीर के बाद सेरिंगपट्टनम पे अंग्रेज़ों ने आक्रमण कर दिया और एक दूसरा फ्रंट खोल दिया। टीपू सुल्तान मजबूरी व सेदासीर के युद्ध के को छोड़ करके वो अपनी कैपिटल की रक्षा करने के लिए, अपनी राजधानी की रक्षा करने के लिए वो चला गया। वहीं पे अपनी राजधानी की रक्षा करते हुए टीपू सुल्तान युद्ध में मारा जाता है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और इसी के साथ अंग्रेज़ों ने मैसूर को फुल्ली अपने कब्जे में ले लिया। मैसूर एक <clears throat> अंग्रेज़ों का एक सब्सिडरी अलायंस बन जाता है। लॉर्ड वेलेजली ने सब सब्सिडरी अलायंस की ट्रीटी करके, या फिर यूँ कहें कि सब्सिडरी, मैसूर को एक सब्सिडरी, ब्रिटिश का एक सब्सिडरी अलायंस बना देता है और उसे फोर्सफुली ब्रिटिश का एक, एक अभिन्न अंग के रूप में एस्टेब्लिश कर देता है।
फोर्थ आंग्ल मैसूर वार के बाद अगर ज्योग्राफिकल कंडीशन की चर्चा करें तो ये जो इलाका थर्ड आंग्ल मैसूर वार के बाद जो निजाम को मिला था, ये तीनों जो अलायंस बनाए थे ये आपस में उन्होंने उनकी संधि थी कि मैसूर के साम्राज्य को हम आपस में बांटेंगे। तो ये इलाका निजाम को मिल गया, ये वाला इलाका जो है वो पेशवा को मिल गया, और ब्रिटिशर्स मैक्सिमम एरिया जो मैंगलोर कोस्टल एरियाज हो गए, ये मैक्सिमम एरिया ब्रिटिशर्स जो है वो <clears throat> कब्जा में कर लिया। तो इस तरीके से आप अगर ज्योग्राफिकल स्टडी को देखेंगे तो मैसूर एक छोटे से राज्य में सिर्फ सीमित रह गया और टीपू सुल्तान को हटा करके वहाँ का जो वडियार डायनेस्टी है उसको वापस इस्टेब्लिश कर दिया गया। इसको समराइज कर लेते हैं, जो अंग्रेजों और मैसूर के बीच में जो युद्ध हुए उसको समराइज कर लेते हैं। तो सबसे पहले युद्ध की शुरुआत सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हैदर अली के साथ हुई। आंग्ल मैसूर की पहली लड़ाई <clears throat> Haider Ali के साथ हुई, हैदर अली जीत गया उस युद्ध में फाइनली, <clears throat> और अंग्रेजों ने ट्रिटी ऑफ मद्रास साइन किया। दूसरे आंग्ल मैसूर युद्ध की शुरुआत सत्रह सौ अस्सी ईस्वी से हुई, जब अंग्रेजों ने आक्रमण कर दिया, हैदर अली ने अपने साम्राज्य का विस्तार कर, करने के लिए अंग्रेजों के ऊपर आक्रमण कर दिया और कर्नाटिक को भी वो जीतना चाहता था, लेकिन अंग्रेजों ने बड़े ही चालाकी से निजाम और मराठा को हैदर अली से अलग कर दिया और हैदर अली अकेला पड़ गया। फाइनली हैदर अली युद्ध में मारा जाता है सत्रह सौ बिरासी ईस्वी में। उसका बेटा टीपू सुल्तान उस युद्ध को आगे चलाता है और ये युद्ध इनडिसाइसिव हुआ। हालांकि इसमें कहा जाए तो हैदर अली टीपू सुल्तान की जीत ही हुई, क्योंकि उन्होंने अंग्रेजों के प्रभाव को बढ़ने नहीं दिया। और ट्रिटी ऑफ मैंगलोर जो वार उस समय का जो गवर्नर जनरल था वारन हेस्टिंग्स, उसके बीच में और टीपू सुल्तान के बीच में ट्रिटी ऑफ मैंगलोर साइन होता है जो सेकंड आंग्ल मैसूर वार के समय। <clears throat> थर्ड तीसरे आंग्ल मैसूर वार की शुरुआत होती है जब टीपू सुल्तान त्रावणकोर के ऊपर आक्रमण कर देता है और इसी का फायदा उठा के लॉर्ड कॉर्नवालिस मराठा और निजाम के साथ संयुक्त सेना बना करके टीपू सुल्तान के ऊपर आक्रमण कर देता है और टीपू सुल्तान उस युद्ध में मारा जाता है। लॉर्ड कॉर्नवालिस सॉरी मारा नहीं जाता, सॉरी लॉर्ड कॉर्नवालिस युद्ध जीत जाता है, टीपू सुल्तान की हार होती है और टीपू सुल्तान को एक humiliating treaty, treaty of Seringapatam sign करना पड़ता है। फाइनली चौथे आंग्ल मैसूर वार की शुरुआत टीपू सुल्तान के का अंग्रेजों के साथ जो बदला होता है, मतलब कि अंग्रेज टीपू सुल्तान का टीपू सुल्तान ने बद, अंग्रेजों से बदला लेने की जो कोशिश करती है और वो आक्रमण करता है अंग्रेजों के ऊपर, लेकिन लॉर्ड वेलेजली ने बहुत ही चालाकी से उस आक्रमण को निरस्त कर देता है निजाम और मराठाओं के संयुक्त सेना की मदद से। और फाइनली सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में टीपू सुल्तान मारा जाता है। मैसूर ब्रिटिश का एक महत्वपूर्ण सब्सिडरी अलायंस बन जाता है और मैसूर का एरिया, मैसूर का जो साम्राज्य था जो टीपू सुल्तान के कब्जे में था, उस साम्राज्य को अंग्रेज, निजाम और पेशवा आपस में मिलकर बांट लेते हैं और और वहाँ का जो हिंदू डायनेस्टी था, वडियार डायनेस्टी, उसको पुनर्स्थापित कर दिया जाता है। इस प्रकार से मैसूर के ऊपर अंग्रेजों का कब्जा हो गया।
इस मैप को देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी तक बंगाल को कब्जा कर लिया। आगे आते आते सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी तक यानी अठारह सौ ईस्वी तक बंगाल के बाद मैसूर के ऊपर भी अंग्रेजों का कब्जा हो गया। इस तरीके से अंग्रेज धीरे धीरे बढ़ते गए। अब उनका निशाना अगली बार नेक्स्ट टाइम अब अब उनका नेक्स्ट टारगेट जो था वो मराठास थे।